आज अदिक जी आपसे मिले हैं और ये काफी परियसान नजर आ रहे हैं क्या है मामला पूरा ये पिछले एक महेंना देल मीने पेदी बात है इनकी पुत्रवधू अंजू भारती जिला पंचा सरस्य है उतके दो बच्चे उनके पती इनके बेटे भारती जी के उन्हें एक प अब भी जारी है और ओ जो सद्जी सिंग है जो उनके इस रेनु जोजरी पूरत दक्सिय पती है उन दोने मिलकर इनके बच्चों को अपण कर लिया था उसका मुगदमा मैंने इनके साथ मिलकर पुलिस तदीक सर्षिस गवाल लगा इन्होंने तो मैंने में इनकी से पूर देंगे हमारे पक्स में बयान देतों जिससे हम जेल जाने से बच जाएं और उन्होंने पुलिस सर्दिक्षक मोहदय के सामने और S.C.U. जो जांच कर रहे थे इसकी के सामने इनके बयान करवाए और फिर दुबारे छोड़ने की बजाए उन्हें फिर वहां से मुरह अग्यातिस्थान पर ले गए और यह बीचारे परसान हैं यह दुबारे मेरे पास आये हैं कि देड़ भहिना हो गया है ना छोड़ छोड़े बच्चे दुबच्चे हैं और इनका बेटा है इनकी बुत्रवदू है जिल पंचा सरस्य है दो महां से इनके घर पन नहीं है य जो इसमें बेयान दी है मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि इसमें उनकी फार रोग दी जाए वह इनकी मत करी है इससे इनकी बच्चे जब तक घर ना पोचने सुरक्चे जब तक केस में फार ना लगा जाए जाए बाइस अब का डोक्ट एनस भारती आज आप अधिक्ची से मिलें क्या मामला है पस यह है कि मैं पहले से इनके साफ था अब भी आज भी इनके साफ हो कल को भी रहुआ है क्या समस्या है जो आप इतने परिसान नजर आ रहे हैं और आप कुछ कह रहे हैं कि कोई बस पार के जो नीता है उनके उन्होंने बच्चे वच्चे को आपके किट्नैप कर रखे हैं पूरा मामलावत आई है अइसा है मैं परिसान मिख जी हूं कि जो जैडेव जी है मेरे बच्चों को लेगें ठीक है मुझे पता चलता रहा चार प्यां दिन तक लेकिन चारपान दिन के बाद मा कोई सूचना मिली उसके कान मैंने जो है अपने बच्चों की ओहर के लिए जब मेरा संपर्ग नहीं हो पाया जिए उन्होंना इस येक्ट का और इसका मुकदमा किया उनके खिलाब कर देंगा जिए जब नहीं बच्चे आये तो मैंने उनके खिलाब कर दिया अब जो है मैं इतना परिशान हूं कि ना मेरी पोती पोता और जो मेरी पत्तुल लेकिन बयान कराके छोड़ देंगे लेकिन बयान कराके वो मुझसे बात भी नहीं हो पाई और जहां पतना अग्यात इस्थान पर ले गए मैं इस बात से बहुत दुखी और फरशाद है आपने से पुलिस से पहले मैंने बीच में सिकात की थी अध्यक्स महतर जी से मिलके मैं बच्चे अभी नहीं आएं लेकिन उन्हों ना स्वासंदियाद आ जाएंगे कितने तारिक में अपराण हुआ था अपराण तो यह 16 तारिक में हुआ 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 है 14 में मैंने हां मिलके रिपोर्ट लिख वाई थी ऐसी क्या बजाया जो अपराण करके उन आपके बच्च अब क्या पूब तुम करोगी उसी के संदर्ब में जो बच्चों को यह ले गए उठाके पहला पसला करें ठीक